Hello my cute students, welcome welcome back to Al Qalam Academy online classes. How are you? I hope you all are fine from mercy of God. Now we start our further studies. You must have understand well previous chapter. आप लोगों को पिछले चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। Now let's see what's there in your next chapter. तो चलो हम लोग देखते हैं कि आज आपके नए चैप्टर में क्या है। This is your English book. ये आपकी इंग्लिश बुक है। हम लोग पिछले क्लास में फर्स्ट चैप्टर स्टडी किए थे, तो आज उसमें एक पोएम भी होता है। फर्स्ट चैप्टर में एक स्टोरी और एक पोएम होती है, है ना। तो हम लोग एक स्टोरी पढ़ चुके हैं, अब आज एक पोएम पढ़ेंगे। Now let's see what's there in your poem. This is your poem the Slimy Rattlesnake. Slimy का मतलब होता है एकदम चमकीला, शाइनी, स्टिकी, और रैटल स्नेक का मतलब होता है नाग। तो एक चमकीला नाग है ना। तो चलो पढ़ते हैं। A desert is full of animals. Desert means रेगिस्तानी। एक रेगिस्तान जो है वो क्या है, जानवरों से भरा पड़ा है। Reptiles, birds and insects. Reptiles means होता है रेंगने वाला जानवर, बर्ड्स मीन्स होता है चिड़िया, और इंसेक्ट मीन्स क्या होता है, कीड़े मकोड़े, है ना। तो the poem describe some of them. तो ये पोएम जो है वो उसी सब के को डिस्क्राइब कर रहा है। The poem is more like a picture you see on the screen. यह कविता जो है आपको स्क्रीन पर दिखाई देने वाली तस्वीर की तरह है, है ना। जैसे कि इसमें, इस पोएम में आप लोग देख रहे हैं इतने सारे तरह तरह के जानवरों को, इसी सब के बारे में, इसी सब के, इसी सबको डिस्क्राइब किया गया है इस पोएम में। Now come to the end text. Look the camel lean and tall. देखो ऊँट को, जो कि लीन मीन्स होता है दुबला पतला, जो कि कितना दुबला और लंबा है। Munching leaves near us all. Munching means होता है चबा चबा के खाना। तो देखो वो पत्ते को कितने करीब से चबा रहा है, चबा के खा रहा है ना। Look a slimy rattlesnake on the ground. देखो नाग को मैदान में कितना शाइनी दिख रहा है, कितना मतलब कि जो स्नेक का जो बॉडी होता है वो बहुत ही शाइनी रहता ना, शाइनी रहता ना देखने से। तो वही उसी स्नेक के बॉडी के बारे में बता रहा है कि देखो कितना स्लीमी है वो नाग जो कि ग्राउंड में है। Wriggling over the stones we found. Wriggling का मतलब होता है moving by turning and twisting, मतलब कि तुम लोग भी देखे होगे सांप जो है वो सीधा तो नहीं चलता है, हमेशा अपने बॉडी को टर्न टर्न करके और ट्विस्ट करके चलता रहता है, मतलब कि घुमा घुमा के चलता रहता है ना। तो वो अपने बॉडी को किस तरीके से घुमा घुमा के स्टोन पत्थर पे चल रहा है। हमने पाया कि वो जो सांप है वो बॉडी को किस तरीके से घुमा के स्टोन पे, पत्थर पे चल रहा है, है ना, मतलब पत्थर पे रेंग रहा है, sorry. Look a big vulture soaring high, देखो एक बड़े वल्चर मीन्स गिद्ध होता है, सोरिंग मीन्स होता है उड़ने वाला। देखो एक बड़े गिद्ध को जो कि कितना ऊपर उड़ रहा है। Spreading its wings across the sky, spreading means होता है फैलाना, तो वो अपने पंख को आसमान में फैला रहा है, फैला के कैसे उड़ रहा है। Look a hedgehog prickly and small, देखो उस हेजहॉग का मतलब होता है कांटेदार जंगली चूहा। देखो उस कांटेदार जंगली चूहा को जो कि कितना कांटेदार और छोटा दिख रहा है। Rolling himself into a ball, वो खुद को एक गेंद की तरीके से रोल करके वहाँ पे खुद को रखे हुआ है, है ना। <clears throat> Look a spider colourful and grand, देखो उस मकड़ी को जो कि कलरफुल है, मतलब कई रंग की है और बड़ी है। Treading so lightly on the sand, treading का मतलब होता है पाँव रखना, है ना। तो <clears throat> वो क्या कर रही है, हल्के से, सैंड मीन्स होता है रेत, रेत पे अपने पैर को हल्के हल्के रख रही है, लाइट लाइट रख रही है, है ना। Look a lizard lifting its head, lifting means होता है उठाना। तो देखो उस छिपकली को जो कि अपना सर उठा के उठा रहा है। Is not he shiny and well fed, वह जो है वो चमकीला, क्या वह चमकीला और सुपोषित नहीं दिख रहा है, मतलब खाया हुआ, ऐसा खाया हुआ नहीं दिख रहा है, है ना। तो ये आपका पोएम था जिसमें इसमें आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे एक कैमल है, यहाँ पे एक हेजहॉग है, यहाँ पे रैटल स्नेक है, यहाँ पे स्पाइडर एंड लिजर्ड है। इन सब के, इन सबको डिस्क्राइब करके ये पोएम बनाया गया। इस पोएम में इन सब के बारे में डिस्क्राइब किया गया। तो I hope ये पोएम आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। अब इसमें कुछ हार्ड वर्ड्स हैं तो उन हार्ड वर्ड्स को हम लोग देखेंगे और याद करेंगे। इस तो ये रहा आपके, ये रहा आपका हार्ड वर्ड्स। तो इस जब ये वीडियो चल रहा होगा तो ये हार्ड वर्ड्स को आप, अ, वीडियो को स्टॉप करके इसका स्क्रीनशॉट लेकर के इसे कॉपी में उतार लीजिएगा और इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा और घर में अपने बड़े को, किसी को भी, मम्मी पापा, ब्रदर सिस्टर, किसी को भी सुना सकते हो। आप जब आप स्कूल आओगे तो मैं आप लोगों से अच्छे से इसको स्पेलिंग के साथ सुन लूँगी। ओके स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। बाय, अल्लाह हाफिज़, have a good day, stay home, stay safe.